Hello everyone, welcome to Tashuacademy. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करते हैं महत्वपूर्ण करंट अफेयर का, जिसका अंक 23 है। ऑलरेडी 22 अंक अपलोड किए चुके हैं, उन सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वो लिंक आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वो सारे वीडियो ज़रूर देखें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। निम्नलिखित में से किस नियामक के द्वारा सैंडबॉक्स ढांचे का अनावरण किया गया है? सैंडबॉक्स एक ढांचा है जिसको लॉन्च किया गया है। ये लॉन्च किया है सेबी ने। सेबी ने इसे लॉन्च किया है और सेबी की स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को। 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे, 12 अप्रैल 1992 को सेबी की स्थापना हुई थी और सेबी ने सैंडबॉक्स ढांचे का अनावरण किया है। केंद्रीय भारी उद्योग मंत्रालय के अधीन सार्वजनिक उद्यम विभाग ने सार्वजनिक उद्यम 2018-19 प्रस्तुत किया है। इस रिपोर्ट के अनुसार सार्वजनिक उद्यमों के शुद्ध लाभ में कितने प्रतिशत की वृद्धि की गई है? जो रिपोर्ट है वो सार्वजनिक उद्यम 2018-19 की रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट के अनुसार जितने भी सार्वजनिक उद्यम हैं उनमें शुद्ध लाभ में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो टोटल वृद्धि हुई है 15.5, 15.5 की वृद्धि हुई है टोटल। और एक बात इसमें यह जान लीजिए कि सबसे ज़्यादा लाभ कमाने वाली जो सरकारी कंपनियां रही हैं उसमें शामिल है BSNL, sorry ONGC, एनटीपीसी and Indian Oil. Indian Oil ये तीन कंपनियां हैं जो सबसे ज़्यादा लाभ कमाने वाली रही। ओएनजीसी, एनटीपीसी, इंडियन ऑयल, ये तीन कंपनियां सबसे ज़्यादा लाभ कमाने वाली रही हैं। और सबसे ज़्यादा जो घाटे में रहने वाली कंपनियां हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूं। उसमें तो सबसे पहले आपका बीएसएनएल है जो सबसे ज़्यादा घाटे में रही हैं। BSNL, Air India, Air India को बेचने की बात चल रही है, एंड एमटीएनएल। ये तीन कंपनियां जो हैं सबसे ज़्यादा घाटे में रही हैं और वो तीन कंपनियां सबसे ज़्यादा प्रॉफिट में रही हैं। टोटल जो हमारी कंपनियां हैं अब तक टोटल इंडिया में जो हैं three three eighty three forty eight total हमारी सार्वजनिक उद्यम की कंपनियां हैं। थ्री फोर्टी एट टोटल कंपनियां हैं सरकारी जितने भी हैं। इसमें से दो सौ उनचास यानी टू फोर्टी नाइन जो है परिचालन में थे, परिचालन में है, जबकि उद्यमों को बंद किया जा गया, जबकि तेरह लोग तेरह जो है हमारी सार्वजनिक कंपनियों को बंद किया जा रहा है।
थर्टीन टोटल क्लोज हो रहे हैं, जिसमें एयर इंडिया भी शामिल है आपकी। और अगर बात करते हैं कि टोटल इनकम जो इनका रहा है, जितना जो लाभ कमाने वाली कंपनियां हैं उनका टोटल इनकम रहा है twenty four forty seven forty seven forty eight forty lakh twenty four lakh twenty four lakh forty thousand seventy seven hundred forty eight crore इनका टोटल प्रॉफिट रहा है। भारत और किस देश की सेनाओं ने मेघालय के उमरोई में संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति नाइन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये मेघालय के उमरोई में हुआ संयुक्त संयुक्त सैन्य अभ्यास, तो भारत और किस देश के बीच, किस देश के साथ हुआ है? तो संप्रीति नाइन जो है, एक्चुअली नाइन रोमन में भी ऐसे लिखा जाएगा, तो ये हुआ है बांग्लादेश के साथ संप्रीति नाइन, और हुआ कहाँ है? मेघालय के उमरोई में। केंद्र सरकार ने रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान आईडीएसए का नाम किस व्यक्ति के नाम पर रखने का निर्णय लिया है? रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान जो है उसका नाम बदल रहे हैं, केंद्र सरकार बदल रहा है, और किस व्यक्ति के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है? तो वो रखा जाएगा मनोहर पारिकर, जो गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं और हमारे रक्षा मंत्री भी रहे हैं। रक्षा पूरा नाम जो होगा मनोहर पारिकर रक्षा अध्ययन रक्षा अध्ययन विश्लेषण संस्थान, रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का पहला अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजन किया गया है? भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय का पहला अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन हुआ है ये आयोजित किया गया है न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में इसको आयोजित किया गया है। और इसका सब्जेक्ट जो रहा है न्यायपालिका और बदलती दुनिया, वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहला है सुप्रीम कोर्ट का है तो ये पूछा जरूर जाएगा। इसका सब्जेक्ट है न्यायपालिका न्यायपालिका और बदलती दुनिया। भारत के न्यायालय को ई कोर्ट प्रणाली के साथ एकीकृत किया जाएगा। जो आयोजन हुआ है उसमें जितनी भी भारत की न्यायिक प्रणाली हैं उनको ई कोर्ट प्रणाली के साथ एकीकृत किया जाएगा। इसका विषय रहा है न्यायपालिका और बदलती दुनिया। किस संस्था के अनुसंधानकर्ताओं द्वारा कवक रोगों के उपचार के लिए सगंध तेल आधारित दवा निवेश पद्धति का विकास किया गया है? ये किया है आईआईटी हैदराबाद। आईआईटी हैदराबाद ने सगंध तेल ऑयल का बेस्ड ऑयल वेस्ट एक पद्धति का विकास किया है जो कवक यानी फंगस रोगों में काफ़ी लाभदायक होगा, तो ये आईआईटी हैदराबाद ने किया है। इसका उद्देश्य क्या है? कवकों में बढ़ती प्रतिरोधक क्षमता पर नियंत्रण लगाना है। हमारे जो फंगस हैं यानी कवक हैं उनकी प्रतिरोधक दिनों दिन बढ़ रही है, तो उनको कंट्रोल करने के लिए इन्होंने ये सघन तेल आधारित कवक का उपचार लॉन्च किया है। इसके लिए जो फंड कर रहा है सीएसआर कर रहा है। सीएसआर के बारे में मैं बता चुका हूँ, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो सरकार को या फंड देती हैं।
किस देश के सेंट्रल बैंक ने, रिस्क बैंक ने ई क्रोना विकसित करने के लिए एक्सेंचर के साथ एक पायलट परियोजना का संचालन कर रहा है? ई क्रोना ये स्वीडन स्वीडन देश जो है, स्वीडन देश का सेंट्रल बैंक है, रिस्क बैंक, ई क्रोना विकसित कर, कर रहा है एक्सेंचर के साथ। इसका उद्देश्य क्या है? एक डिजिटल क्रोना, एक डिजिटल क्रोना बनाना जिससे उपयोगकर्ता अपने मोबाइल ऐप के माध्यम से जमा, निकासी और भुगतान कर सकते हैं। किस देश की क्रिकेट टीम ने टेस्ट क्रिकेट में पाँच लाख रन बनाने वाली विश्व की पहली टीम बन गई है? वो देश है, वो टीम है इंग्लैंड की टीम। यह उपलब्धि वांडर्स स्टेडियम में मिली है। वांडर्स स्टेडियम जोहान्सबर्ग, दक्षिणी अफ्रीका में। वांडर्स स्टेडियम जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में उपलब्धि मिली है और पाँच लाख रन बनाने वाली विश्व की पहली टीम बन गई है इंग्लैंड। तापस पाल का निधन हो गया है, वह किस खेल से जुड़े थे? तो तापस पाल, सॉरी ये खेल नहीं है, वह किस क्षेत्र से जुड़े थे? किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो वो सिनेमा से जुड़े थे। तापस पाल एक अभिनेता थे, एक अभिनेता थे। तो ये थे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। तो सो प्लीज़ फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all.